गुड आफ्टरनून स्टूडेंट आज हम क्वेश्चन करेंगे sum of the series to n term seven plus seventy seven plus triple seven up to so ये वो क्वेश्चन होते हैं जिसमें एक ही नंबर हमारा वन मतलब कि एक ही नंबर के ऊपर काम कर रहे होते हैं। जैसे यहाँ सेवन है तो सेवन पे ही हो रहा है। वन पहले एक डिजिट है सेवन की, फिर दो डिजिट है सेवन की, फिर तीन डिजिट है सेवन की अप टू सो डिजिट मतलब कितनी बार वो लिखा गया है। One tens hundred one tens once एक बार, यहाँ पे दो बार, यहाँ पर तीन बार। ये क्वेश्चन ज्यादातर ये होते हैं जीपी के क्वेश्चन है। अब इनको सॉल्व कैसे करना है, इसका सम कैसे निकालना है, उसके लिए पहले मैं सबसे पहले इसको एस एन ले लेती हूँ, ठीक है, कि मैंने सम ले लिया। अब मैं करती हूँ, जो ये नंबर है, पहली नंबर पे जो लिखा हुआ है, तो ऐसे क्वेश्चंस में क्या करते हैं, सबसे पहले हम इसमें से जो ये नंबर है पहली जगह पे उसको हम बाहर ले लेते हैं। तो अंदर क्या बच जाता है, यहाँ पे वन, अब यहाँ सेवेंटी सेवन बनाने के लिए इलेवन, जहां जहां सेवन है वहां वहां वन वन आ जाएगा, क्योंकि सेवन बनाने के लिए वन चाहिए, सेवेंटी सेवन बनाने के लिए इलेवन चाहिए, ट्रिपल सेवन बनाने के लिए ट्रिपल वन चाहिए, up to so on n terms. यहाँ से भी, अभी यहाँ से भी हमारा कोई सोल्यूशन नहीं बना, तो यहाँ पे वन, अभी भी यहाँ से कोई सोल्यूशन नहीं निकला। तो हम इसका ये स्टेप हर एक में एक जैसे रहने वाले, इसलिए याद कर लो। पहले उसको एस एन ले लेना है, फिर उसमें से पहली टर्म बाहर निकाल लेनी है, अंदर one plus eleven plus one hundred eleven up to so on ऐसे आ गया जब तक, हम्म, ठीक है। अब क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप याद रखना, नाइन से मल्टीप्लाई, नाइन से डिवाइड। अब ये पूरे नंबर्स को मैंने नाइन से मल्टीप्लाई कर देना है और नाइन से ही डिवाइड। ये मैं आपको एक्स्ट्रा स्टेप करके दिखा रही हूँ, नहीं तो हम डायरेक्ट भी लिख लेते हैं। अब ये सेवन अपॉन नाइन बाहर ही रहना है, सिर्फ हमने नाइन से मल्टीप्लाई करना है, नाइन वन ज़ा नाइन, अब यहाँ पे नाइन्टी नाइन या nine hundred nine up to so on n to n terms, ठीक है, टू एन टर्म्स। अब इनको इनके नियरेस्ट राउंड ऑफ नंबर से माइनस कर देना है। जैसे यहाँ टेन माइनस वन, नाइन के राउंड ऑफ नंबर क्या है टेन, टेन में से माइनस वन करके लिख सकती हूँ इसको। हर कोई अपने राउंड ऑफ नंबर से एक कम है, तो इसको भी हंड्रेड माइनस वन, इसको थाउजेंड माइनस वन। यहाँ जब ये कंडीशन आपकी आ जाएगी मीन्स आपने सही सॉल्व किया है। यहां तक पहुंच गए, आपका क्वेश्चन आधा सॉल्व हो गया, मतलब कि आप सही ट्रैक पर आ गए हो। उसके बाद इसमें से आपने क्या करना है, ये सेवन बाय नाइन बाहर ही रहना है। अब मैंने टेन वाले इकट्ठे कर लेने हैं और वन वाले अलग कर लेने हैं, ठीक है।
सबको अप टू एन टर्म्स। अब ये बाहर माइनस है, इन सबके साथ माइनस है, मैंने माइनस बाहर ले लिया, अंदर क्या बच गया, सबका माइनस बाहर ले लिया, अंदर सारे प्लस हो गए, one plus one plus one, क्योंकि सब जगह क्या है वन। और ये चीज आपने पढ़ी हुई है कि जब कोई एक नंबर जितनी बार आता है वो उतनी बारी उससे मल्टीप्लाई होता है। जैसे यहाँ पर अगर ये वन जो है एन टाइम्स आ रहा है तो एन इंटू वन हो जाएगा, मतलब एन बन जाएगा। और ये इसको अभी मैं ऐसे लिखने बाद में बताती हूँ इसका क्या करना है, माइनस एन, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप, अब जब आप इसको एक रफली देखो, ten plus hundred plus thousand, ठीक है, मतलब कि अगर मैं हंड्रेड को टेन से डिवाइड करती हूँ तो टेन आता है, थाउजेंड को हंड्रेड से डिवाइड करती हूँ तो टेन आता है, मतलब कि ये क्या बन गई एक जीपी सीरीज, क्या बन गई जीपी सीरीज। अब देखो मैंने क्या किया, इस स्टेप में यहाँ तक पहुँचे थे, अब मैंने इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया और इसको मतलब कि ब्रैकेट सॉल्व कर ली। तो अब ये सेवन बाय नाइन इसके साथ एक ब्रैकेट में आ जाएगा और ये एन मल्टीप्लाई होकर क्या बन जाएगा सेवन अपॉन नाइन एन, ठीक है। ब्रैकेट खोल ली तो सेवन बाय नाइन एक बार इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा और एक बार एन से मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब हमने इसको नहीं छेड़ना, अब हमारा सारा काम है इसके ऊपर। ये सम ये हमारा आ चुका है, इसको हमने कुछ नहीं करना, ये सिंपलेस्ट फॉर्म है, हमने इस पे वर्क करना है। तो ये मैंने आपको बताया था, ये जीपी सीरीज बन रही है जहाँ पर ए क्या है टेन, are क्या है हंड्रेड ओवर टेन, आर के आगे टेन ग्रेटर देन वन, मतलब कि अब हम कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे, S N is equal to A R raise to the power N minus one upon R minus one, जहाँ पे ए टेन है और आर भी टेन है। तो हमारा एस एन क्या बन जाएगा, seven upon nine ten, ten N minus one upon ten minus one और पीछे वाले नंबर एज it is. अब इस सेवन को ये हमने बाहर ही रखा, ये बन गया अब आपका आंसर यहाँ तक भी आ सकता है, आप इसको आगे सॉल्व भी कर सकते हो। ऐसे कई यहाँ तक सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। कई तरीके हैं इसको सॉल्व करने के, आप यहाँ पे भी छोड़ सकते हो, आप इन सबको इकट्ठा भी कर सकते हो, आप इसको यहाँ पर भी सॉल्व कर सकते हो। तो आज हमने जो क्वेश्चन सीखा, अब अगला भी जो एक क्वेश्चन है वो कल डेसिमल वाला है, वो समझाऊँगी। इस क्वेश्चन के बेसिक स्टेप यही है कि पहले उस नंबर को बाहर निकालो, फिर one plus eleven plus one hundred eleven up to so on n terms, फिर मल्टीप्लाई और डिवाइड करो नाइन से, फिर नाइन को सबसे कर दो मल्टीप्लाई, फिर उनके नियर उनके जो राउंड ऑफ नंबर है, जैसे नाइन का टेन बनता है, नाइन्टी नाइन का hundred, nine thousand nine hundred ninety nine का थाउजेंड, ठीक है, नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन का क्या बनता है थाउजेंड, उन सब इसको मैं उस फॉर्म में लिख लूँगी, ten minus one, hundred minus one, thousand minus one, ये सब में एक जैसे ही चलने वाले हैं। फिर इसके बाद ये टेन हंड्रेड थाउजेंड मैं एक जगह कर लूँगी, one plus one plus one एक जगह कर लूँगी, फिर यहाँ से वो एन टाइम मल्टीप्लाई होके एन रह जाएगा। अब ये वाली ब्रैकेट जो है ये जीपी बन जाएगी, जिसको जब मैं सॉल्व करूँगी तो ए टेन are की वैल्यू भी टेन जो ग्रेटर देन वन हो जाएगी। तो यहाँ पर हम ये वाला फॉर्मूला लगा के इसको सॉल्व कर लेंगे। Thank you.